Hello friends, welcome back to my YouTube channel Infinite Gyaan. So friends, आज हम डिस्कस करेंगे physical properties of glass. Glass is a type of solid material. सबसे पहले इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी ये है कि glass एक सॉलिड मटेरियल है। Glass is a solid substance and in solid objects. ठीक है, तो एक तरह का ये एक सॉलिड ऑब्जेक्ट है, सब्सटेंस है। The molecules bond are tighter compare to a liquid material. हमने इससे प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था कि ये लिक्विड के साथ इसको कंपेयर किया जाता है क्योंकि ये लिक्विड के जैसे होता है, लेकिन क्रिस्टल और लिक्विड दोनों के बीच का ये एक कॉम्बिनेशन है। ठीक है, तो ये हार्ड हो जाता है क्योंकि ये विस्कस होता है। जब ये विस्कस है और इसका टेम्परेचर कूल डाउन हो जाता है तब ये एक हार्ड सॉलिड की तरह बिहेव करता है। ठीक है, क्योंकि इसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो उनका जो बॉन्ड होता है वो टाइटर होता है as compare to the liquid material. There is a less movement among them in this case. मतलब कि जो इसके मॉलिक्यूल्स हैं वो इसमें लिक्विड के मुकाबले थोड़े ज़्यादा टाइट और स्ट्रांगली बाइंड होते हैं, थोड़े ज़्यादा स्ट्रांगली बाइंड रहते हैं, जिस वजह से वो लेस मूवमेंट को शो करते हैं, फ्री फ्लोइंग नहीं होते हैं। It only means that glass is a type of solid material that will not change its shape unless is being heated to a certain temperature. जिसका मतलब ये है कि glass एक तरह का ऐसा सॉलिड मटेरियल है जो अपनी शेप को चेंज तब तक नहीं करेगा जब तक हीट नहीं किया जाता एट अ सर्टेन टेम्परेचर। ठीक है, जैसे हम इसको हीट करेंगे ये दोबारा से क्या होना शुरू हो जाएगा, मेल्ट, और थोड़ा जल्दी फ्लो करना शुरू कर देगा। When heated glass is supple. जब हम इसे हीट करते हैं तब ये सपल होता है, मतलब कि बहुत ही मुलायम होता है। But if you will apply too much pressure it will also break. ठीक है, तो अगर हम इस पे ज़्यादा प्रेशर को अप्लाई कर देते हैं तो ये टूट भी सकता है। सपल का मतलब ये है कि हम इसको डिज़ायर शेप दे सकते हैं जब ये हीटेड है, गर्म है, लेकिन अगर हम इस पे ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करते हैं इसको शेप देने के लिए तब ये टूट भी सकता है। ड्यूरेबल मतलब कि इसको हम दोबारा दोबारा यूज कर सकते हैं। Glass is durable due to the strong bonds between the molecules in it. ठीक है, इसमें जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच में क्या है, एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, little more than the liquid molecules. Its strength and its durability mainly depend on its thickness. ठीक है, तो जो इसकी स्ट्रेंथ है और ड्यूरेबिलिटी है वो मेनली किसके ऊपर डिपेंड करेगी, इसकी थिकनेस पर। जितना ज़्यादा ये थिक होगा उतना ही ये क्या रहेगा, स्ट्रॉन्ग रहेगा। The thinner the sheets of the glass the easier it is to break them. Okay, अगर ये थिनर होगा तो ये ईजियर होगा ब्रेक होने में। It is also hard to scratch it since it requires a sharp object in order to do this. इसको हम जो है स्क्रैच भी नहीं कर सकते। अगर हम चाहते हैं glass को स्क्रैच करना, ये बहुत हार्ड होता है, तो हमें एक शार्प ऑब्जेक्ट चाहिए जिससे कि हम इसे स्क्रैच कर सके, क्योंकि ये क्या है, थिकर है, इसीलिए ये क्या है, ड्यूरेबल है। अगर ये थिनर होगा तो हम इसको दोबारा यूज नहीं कर सकते, ये ब्रेक हो सकता है easily. It can hold a liquid without breaking. तो इसमें थिकनेस ज़्यादा है तो ये आराम से लिक्विड को होल्ड करके रख सकता है। स्टैटिक मतलब कि स्टेबल है। Glass does not react with other materials and will not be decomposed by most acids. तो glass जो है ये दूसरे मटेरियल के साथ रिएक्ट नहीं करता है, इसलिए हम इसको ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं स्टोरेज वगैरह के लिए। और मैक्सिमम जो एसिड होते हैं उनके साथ भी ये क्या होता है, डिकम्पोज नहीं होता है, will not be decomposed by most acids. With this type of property it makes glass appropriate for laboratories. तो ये जो इसकी प्रॉपर्टी है कि ये रिएक्ट नहीं करता दूसरे मटेरियल्स के साथ और डिकम्पोज भी नहीं होता है बाय मोस्ट ऑफ एसिड्स, तो ये लेबोरेटरीज में भी इसको बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। केमिस्ट्री लैब्स में आपने देखा है बहुत से सॉल्यूशन को हम ग्लासेस में रखते हैं, glass टाइप कंटेनर्स में हम रखते हैं, ओके। और बहुत से एसिड्स हैं जिनको glass में स्टोर किया जाता है। And for storage of acidic food and beverage. Hydrofluoric acid, phosphoric acid and phosphorus acids और concentrated acids are the only acids that glass will react with. ये आपको माइंड में रखना है कि ऐसे कौन से एसिड्स हैं जिनके साथ glass रिएक्ट करता है। तो आपको याद रखना है hydrofluoric acid, phosphoric acid, phosphorus acids और या फिर कंसंट्रेटेड एसिड जो है उनके साथ में हमारा glass रिएक्ट करता है। इंपॉर्टेंट नोट है, जो हाइड्रोफ्लोरिक एसिड है is the one which can destroy any type of the silicate glass. Okay, जब हम glass के रॉ मटेरियल्स के बारे में डिस्कस करेंगे तब हम देखेंगे कि glass किससे बनता है, तो उनमें से एक जो इसका मटेरियल है वो है सिलिकेट। ठीक है, तो सिलिकेट ग्लासेस जितने भी होते हैं उनको डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटी हाइड्रोफ्लोरिक एसिड की ज़्यादा रहती है। दैट्स वाई हाइड्रोफ्लोरिक, मैंने एच एफ लिखा है, hydrofluoric can not be stored in the glasses. इस वजह से हम इस एसिड को glass में स्टोर नहीं करते, because they corrode the silicates of glass and dissolve in the hydrofluoric acid. ये क्या करते हैं, जो सिलिकेट होता है glass का उसको क्या कर लेते हैं, डिसॉल्व कर लेते हैं हाइड्रोफ्लोरिक एसिड में। हम रिएक्शन देखते हैं ऐसा किस तरह से होता है। जो हमारा नॉर्मल ऑर्डिनरी glass होता है उसका फॉर्मूला है सोडियम सिलिकेट। ओके, तो ये एक glass है, तो जब ये हाइड्रोफ्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है तब हमारे पास हेक्साफ्लोरोसिलिसिक एसिड फॉर्म होता है, सोडियम फ्लोराइड और वाटर निकलता है। तो इस तरह से ये रिएक्ट करता है। अब ये रिएक्ट कैसे करता है, होता क्या है कि जो हमारा सोडियम सिलिकेट है, ठीक है, ये क्या है, ये एक आयनिक कंपाउंड है which are silicate salts of sodium ions. ये क्या रहते हैं, सिलिकेट सॉल्ट होते हैं सोडियम आयन के, ठीक है, सोडियम आयन के ये क्या है, सिलिकेट सॉल्ट्स होते हैं। लेकिन जो सोडियम सिलिकेट का केमिकल सब्सटेंस रहता है, सोडियम सिलिकेट का जो केमिकल सब्सटेंस होगा वो क्या होगा, सोडियम मेटासिलिकेट। सोडियम सिलिकेट है, ये इसका एक मेन कमर्शियल जो इसका कंपोनेंट है, मेन कमर्शियल कंपोनेंट इसका सोडियम मेटासिलिकेट का सोडियम सिलिकेट है, जिससे कि ये बनता है chemical substance sodium metasilicate. Sodium metasilicate है, ये क्या होता है, इसमें इसने कंटेन किया होता है, इसमें इसने कंटेन किया होता है सोडियम विद पॉजिटिव चार्ज, और सिलिकेट जो होता है इसमें, इसमें किस तरह का सिलिकेट होता है, मेटासिलिकेट, ये होता है पॉलीमरिक, पॉलीमरिक मेटासिलिकेट एनायंस होते हैं, पॉलीमरिक मेटासिलिकेट एनायंस। तो ये किस तरह से होंगे, ये पॉलीमरिक है तो हमने इस तरह से किया S I O three two negative और एन नंबर, ठीक है, पॉलीमरिक सिलिकेट एनायंस होते हैं और सोडियम होता है हमारे पास इस तरह से। तो ये क्या करते हैं, ये भी पोलर है और यहाँ पे जो हमारा हाइड्रोफ्लोरिक एसिड है ये भी क्या है, पोलर है, आयनिक है। तो ये क्या करता है, इसके साथ में रिएक्ट कर लेता है, जिसकी वजह से हमारा glass क्या हो जाता है, कोरोड हो जाता है। इस वजह से हम हाइड्रोफ्लोरिक एसिड को इसमें स्टोर नहीं करते हैं। तो ये आपको याद रखना है, ये एक रिएक्शन मैंने आपको बताई है, आप इससे भी लिख सकते हो। और अब हम इसका नेक्स्ट स्टेप देखते हैं, absorbs heat. Glass absorbs and transmit heat, which means that if you heat a glass then the temperature of the content inside it will react. तो glass का एक इम्पॉर्टेंट रोल क्या रहता है, ये क्या करता है, एक तो ये एब्जॉर्ब कर लेगा हीट को, फिर उसी हीट को ये ट्रांसमिट भी कर देता है। तो मतलब कि अगर हमने इसमें कुछ स्टोर किया हुआ है, वाटर स्टोर किया हुआ है या कोई भी लिक्विड, तो ये क्या करेगा, पहले ये खुद गर्म होगा, फिर उस हीट को जो उसके अंदर का कंटेंट है, content inside it will react, उसको भी ये टेम्परेचर दे देगा, मतलब इसने ट्रांसमिट कर दिया वो temperature. The heat applied will make the molecules in the glass to vibrate. तो अब जो हीट अप्लाई हुई है glass के ऊपर, glass ने वो क्या किया, उस हीट को ट्रांसमिट कर दिया जो इसके अंदर मॉलिक्यूल्स थे। तो अब उन मॉलिक्यूल्स ने वाइब्रेट करना स्टार्ट कर दिया। Vibrate faster that pass through one molecule to another, और इस तरह से एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल्स की तरफ को वो एनर्जी पास होगी जो थर्मल एनर्जी हमने glass को दी है। The energy and friction being applied to the glass will cause the glass of bottle to heat up. ठीक है, तो अब क्या होगा, जो एनर्जी या फिर फ्रिक्शन जो कि हमने अप्लाई थी की थी glass के ऊपर, वो क्या कर देगी, glass बॉटल को हीटअप कर देगी। And this energy is being passed on to the contents of the glass bottle, और यही हीट जो है पास हो जाएगी to the contents of the glass bottle. जो इस glass के अंदर कोई भी कंटेंट्स हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, उनके अंदर भी ये ट्रांसमिट हो जाएगी। तो मतलब कि ये एब्जॉर्ब भी करता है और ट्रांसमिट भी करता है। ठीक है, अब optical properties. Glass is a transparent substance. Glass क्या है, एक ट्रांसपेरेंट सब्सटेंस है। हमने देखा है glass किस तरह से होता है, तो ये एक क्या है, ट्रांसपेरेंट सब्सटेंस है, which means you see through it. ठीक है, आप देख सकते हो इसके through. Glass bottles can be coloured. Glass bottles को कलर भी किया जा सकता है। It is good in refracting light and separates the colours of this spectrum. ये गुड होता है लाइट को रिफ्लेक्ट करने में और कलर ऑफ स्पेक्ट्रम को सेपरेट कर सकता है। With this glass property it only means that you can see the inside of the bottle. तो इस प्रॉपर्टी का मतलब ये है कि आप जो हमारे पास glass है उसके इनसाइड आप देख सकते हो। जो हमारे पास बॉटल है तो बॉटल को अगर वो glass की है तो हम उसके अंदर की चीज़ को देख सकते हैं ना। हाँ, तो इसलिए ये क्या है, एक ऑप्टिकल प्रॉपर्टी है इसकी। Great thing about glass bottle is that it does not deteriorate, corrode, fade and it is considered one of the safest packaging material. ठीक है, तो ये क्या होता है, खराब नहीं होता, कोरोड नहीं होता, फेड नहीं होता। ठीक है, तो इसको one of the safest packaging material इसको यूज किया जाता है। ठीक है, हमने कहा, हमने कहा कि ये किसी दूसरे मटेरियल के साथ रिएक्ट नहीं करता। बहुत से एसिड हैं जो इसमें स्टोर किए जा सकते हैं, लेकिन कुछ पर्टिकुलर एसिड हैं जिनको कि हम इसमें स्टोर नहीं कर सकते, वो हमने डिस्कस किया और वो किस तरह से रिएक्ट करते हैं वो भी हमने इस रिएक्शन के थ्रू देखा, क्योंकि ये पोलर है। ठीक है, ये क्या है, पोलर है, इस वजह से ये रिएक्ट कर, कर जाते हैं। इसीलिए हम क्या करते हैं, हाइड्रोफ्लोरिक एसिड को प्लास्टिक में स्टोर किया जाता है। किसमें स्टोर किया जाता है हाइड्रोफ्लोरिक एसिड को? प्लास्टिक में, क्योंकि प्लास्टिक जो है ये क्या है, नॉन पोलर है, नॉन पोलर है और हम हमें पता है कि लाइक डिजॉल्व लाइक्स, ठीक है। तो क्योंकि ये नॉन पोलर है और ये पोलर है तो इसमें ये कोई अपना इफेक्ट कॉज नहीं कर पाएगा, इसलिए हम हाइड्रोफ्लोरिक एसिड को प्लास्टिक में स्टोर करते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा इंट्रोडक्शन टू glass. नेक्स्ट हम करेंगे chemical properties of glass. Till then guys, take care, good bye.